मेरे हस्बैंड जब आज लंच के टाइम फ़ोन किए थे तो बोले कि मैं मैं नहीं आऊँगा, धूप है बहुत तेज़। तो मैंने बोला, ठीक है, मत आओ, वहीं का खाना खा लेना। तो फिर बोले, क्या बनाई हो? तो मैंने बोला, कुछ नहीं। तो फिर बोले चलो चलो बताओ क्या बनाई हो। ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि तुम कुछ ना बनाओ। तो मैंने बोला कि मैंने डोसा बनाया तो वो बोल रहे हैं, चलो तुम डोसा बना के रखो, मैं जल्दी जल्दी आता हूँ। तो गाइज़ मैंने है ना एक दिन पहले बैटर रात को तैयार करके रख रख दिया था। इसका अगर आपको वीडियो देखना है तो मैं कमेंट्स में लिंक डाल दूँगी, आप जाके वीडियो देख लेना। ये बैटर से डोसा बहुत ज़्यादा क्रिस्पी, टेस्टी बनता है और तावा पे बिल्कुल नहीं चिपकता है। तो यहाँ पे मैं है ना स्टफिंग आलू बताऊँगी कि डोसा के अंदर स्टफिंग आलू कैसे बनाएँ ताकि हमारा आलू जो है डोसे पे पूरे अच्छी तरह से फैल सके और आलू बहुत ज़्यादा टेस्टी बने। तो यहाँ पे मैंने है ना दो टमाटर, दो प्याज कट कर लिया बारीक बारीक, एक हरी मिर्च, अदरक को भी छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया, लहसुन को भी कट कर लूँगी। प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, मिर्चा सबको कट कर लिया। यहाँ पे एक पैन चढ़ाऊँगी, पैन में है ना रिफाइंड ऑयल डाल दूँगी। यहाँ पे मैं आलू स्टफिंग आलू बना रही हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा राई का फ़ोरन दे दूँगी। जब हमारा राई चटक जाएगा तो कड़ी पत्ता डाल दूँगी और उसके बाद लहसुन अदरक जो कट किया था वो डाल दूँगी। थोड़ा सा हल्का दो तीन मिनट बस ऐसे लाल करना है, ज़्यादा लाल नहीं करना है क्योंकि स्टफिंग का आप प्याज है ना ज़्यादा पका नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने जो प्याज कट किया था वो डाल दिया। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दूँगी दो चम्मच, थोड़ा सा हल्दी डाल दूँगी आधा चम्मच और हल्दी या नमक को हल्का फ्राई कर दूँगी ताकि हल्दी का कच्चापन चला जाए। मिर्चा पाउडर डाल दूँगी और टमाटर डाल दूँगी। और यहीं पे मेन चीज़ यही है, आलू टमाटर में मैंने प्याज इसलिए डाला ताकि जो स्टफिंग आलू है वो थोड़ा गीला बन सके और हमारे बैटर के ऊपर ईज़िली फैल सके। जब भी हम आलू बनाते होंगे तो देखते होंगे कि हमारे डोसे के बीच में ही आलू रह जाता है, जिससे डोसा बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगता है। ऐसे सब्जी की तरह बीच में आलू रह जाता होगा। इसमें मैंने थोड़ा सा पाव भाजी मसाला डाला टेस्ट आने के लिए। आप इसमें सांबर मसाला भी डाल सकते हो। तो थोड़ा सा आलू गीला रहना चाहिए गाइस, बहुत ज़्यादा ड्राई मत बनाइएगा। यहाँ पे चलते हैं हम लोग चटनी बनाने। थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लिया, उसमें राई ले लूँगी क्योंकि सांबर का जान चटनी ही होता है। कड़ी पत्ता डाल दूँगी, प्याज डाल दूँगी और लहसुन जो कट किया था वो डाल दूँगी। हल्का प्याज को भून दूँगी, प्याज भूनने के बाद उसमें टमाटर डाल दूँगी और यहाँ पे मैंने मूंगफली का दाना डाल दिया है। प्याज, टमाटर, मूंगफली की चटनी बनाऊँगी और इसमें चार पाँच लहसुन की कली और नमक और कश्मीरी मिर्च डाल के मैं भून दूँगी। जब लाल लाल भुना जाएगा और एक खड़ा मिर्च भी डाली हूँ, तो जब लाल लाल भुना जाएगा तो उसके बाद मैं इसे ग्राइंडर में निकाल लूँगी।
तो मेरा है ना चटनी अभी ठंडा हो जाएगा तभी मैं पीसूँगी, थोड़ा सा पानी डाल के साइड में मैं रख दूँगी। ये तावा को मैंने एक दिन पहले ही प्रिपेयर कर लिया था। एक दिन रात को मैंने इस पे पराठा बना लिया जिस पे तावा है ना हमारा डोसा बनने के लिए तैयार हो गया। पराठे बनने से क्या हुआ कि उस पे तेल पूरे अच्छी तरह से फैल गया था जिस पे मेरा एक भी डोसा बर्बाद नहीं होगा। तो मैंने एक कटोरा में तेल और पानी डाल दिया और कल का जो तावा था जिस पे मैंने पराठा बनाया था उसी पे चारों तरफ़ मॉइस्चराइज होने के लिए फैला दिया और एक्स्ट्रा ऑयल निकालने के लिए टिश्यू पेपर से पोंछ दिया ताकि हमारा जो बैटर है वो इजी फैल सके, तेल के कारण सिमट ना जाए। तो जितना हमें डोसा बनाना है उसके अकॉर्डिंग मैंने एक बर्तन में बैटर निकाल लिया, उसमें नमक मिला लिया और डोसे को तावा पे अच्छी तरह फैला दिया। देखिए कहीं मेरा डोसा ना रुका नहीं या स्टॉप नहीं हुआ या सिमटा नहीं। तो यहाँ पे थोड़ा सा क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने तेल लगाया है वो रिफाइंड ऑयल। और देख रहे हैं मेरा डोसा है ना चारों तरफ़ से मतलब वो हो रहा है, छूट रहा है खुद से। मैंने जो चटनी बनाया था वो चटनी डाल दिया और थोड़ा सा शेजवान चटनी डाल दिया। मैं यहाँ पे पेपर डोसा बना रही हूँ, अंश को बहुत ज़्यादा पसंद है, बिना आलू डाले हुए बच्चों को डोसा बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो उसके बाद मैं रोल रोल करके अंश को दे दूँगी खाने के लिए। और उसके बाद यहाँ पे टेम्परेचर को डाउन करने के लिए मैंने वहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दिया और टिश्यू पेपर से क्लीन कर दिया तावा। फिर जो एक कटोरा में मैंने तेल पानी डाला था छोटे से बर्तन में वो फैला दिया और इसके बाद मैंने डोसा का फिर से बैटर फैला दिया। एकदम इजी फैल जाता है। इससे आपका एक दिन बनाया हुआ तावा पे आप डोसा बनाओगे ना गाइस तो आपका एक भी डोसा चिपकेगा नहीं। उस पर मैंने थोड़ा सा बटर लगा के क्रिस्पी करने के लिए रख दिया। यहाँ पे चटनी मैं पीस रही हूँ क्योंकि आधा ही हमारा चटनी पीसा था, लाइट कट गया था। यहाँ पे चटनी में चटनी में मैं तड़का लगा रही हूँ। थोड़ा सा तेल, राई, कड़ी पत्ता और मिर्चा का फ़ोरन दे दिया और हमारा चटनी वो लगने के बाद अच्छा बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। कश्मीरी मिर्च डाल दिया, तड़के वाली चटनी है ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। एक बार आप ट्राई करके देखना। और यहाँ पे वही चटनी मैंने डाला और थोड़ा सा शेजवान चटनी डाल के अच्छे से मिला दिया तावे के ऊपर। एकदम बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है इससे। एक बार आप लोग बना के देखना गाइज़, यकीन मानो। और देखिए ये जो मेरा स्टफिंग वाला आलू है वो कैसे पूरे तावे पे फैल रहा है, बिल्कुल बीच बीच में नहीं सिमटा हुआ है या फैलाने में दिक्कत नहीं हो रहा है या कहीं लम्स नहीं बन रहा है कि मतलब आलू में कि फैल नहीं रहा है। तो ऐसे जो फैलाया हुआ आलू रहता है डोसे के ऊपर बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। हमारा डोसा एक भी बर्बाद नहीं हुआ, चिपका नहीं या गैस गंदा नहीं हुआ, आप खुद ही देख लो। तो हमारा डोसा बन के रेडी हो गया। ऐसे करके मैंने है ना पाँच छः डोसा बना लिया। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर। हाँ गाइज़, अपना ख्याल रखिएगा और बैटर कैसे बनाना है उसका लिंक मैं कमेंट।